Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं Reliance Jio की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है, दोनों के लिए वैकेंसीज आई हैं और दोनों आप में से यहाँ पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। एज अ फ्रेशर आपके यहाँ पर हायरिंग होने वाली है और इस बार अच्छी बात यह है कि हर एक क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज रिलीज़ की गई हैं। डिपार्टमेंट ने हर एक कैंडिडेट को यहाँ पर अपॉर्चुनिटी दी है। तो हर एक वैकेंसीज को डिटेल में कवर करने वाले हैं, कौन कौन सी वैकेंसीज आई हैं, कौन सी पोस्ट के लिए कौन कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी काफ़ी सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। आप अपने क्वालिफिकेशन, सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.kalori.com पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे तब आपको और ज़्यादा बेनिफिट होगा, आपको पहले नंबर पर वेबसाइट मिल जाएगी, वहाँ अपने लोकेशन वाइज भी चेक कर सकते हैं वैकेंसीज, अपने क्वालिफिकेशन वाइज भी चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए बात करेंगे Reliance Jio की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में। सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और आप किस लोकेशन से बिलोंग करते हैं, क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, ताकि आपके नियर बाई जितनी भी वैकेंसीज आई हम ज़्यादा से ज़्यादा उसको कवर कर पाए। तो बात करें Reliance Jio की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पे कोई लोकेशन का बैरियर नहीं है, आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, एलिजिबल है, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी आपको पे नहीं करनी है, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे आप अनरिजर्व कैंडिडेट है, free of cost in update के लिए आपको अप्लाई कर लेना होगा। अगर मैं यहाँ पे टाइप ऑफ जॉब की बात करूँ तो ये आपकी परमानेंट फुल टाइम जॉब रहने वाली है। बेस्ट सैलरी आपको यहाँ पर पे की जा रही है। अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो यहाँ डिस्क्राइब तो नहीं की है, बट अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज है। अगर मैं मिनिमम की भी बात करूँ एटीन थाउजेंड, मैक्सिमम आपकी अप टू फोर्टी थाउजेंड इसमें हो सकती है, ठीक है। तो एज अ फ्रेशर आप इसके लिए ज़रूर से अप्लाई करना। ये अपॉर्चुनिटी I don't think दोबारा आएगी। मैं हर चीज़ आपको डिटेल में स्क्रीन शेयर करके बताने वाली हूँ, कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई आपको करना चाहिए, कौन सी पोस्ट के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। तो ऑनलाइन इसके लिए आपको अप्लाई करना होगा। एग्ज़ाम आपका इसमें कोई नहीं होने वाला है, डायरेक्टली सिलेक्शन होने वाली है। कैसे, किस बेसिस पे, वो भी आपको बताऊंगी। अनलिमिटेड वैकेंसीज है जो यहाँ पर आउट की गई है। तो मैं आपको सीधा स्क्रीन पे लेकर चलती हूँ। पहले हम वहाँ पे बात करेंगे कौन कौन से डिपार्टमेंट है, फिर बात करेंगे कौन कौन सी वैकेंसी है, कौन सी पोस्ट के लिए कौन कौन सी क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट को अप्लाई करना चाहिए, वो मैं आपको यहाँ प्रॉपरली गाइड करती हूँ।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबके लिए मैं बहुत बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आ चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियोस में NextLevel App के बारे में बताया था।
अगर आपको नहीं पता तो बता दूं, NextLevel App इंडिया का पहला गेमिफाइड कोडिंग कंपटीशन प्लेटफॉर्म बन चुका है अनअकैडमी ग्रुप का। उसमें क्या है कि आप अपने प्रोफिशिएंसी को रेट कर सकते हैं सिर्फ एग्जिस्टिंग कोडिंग मैचेस को प्ले करके अदर यूजर्स के साथ, और टॉप थ्री जो विनर्स होंगे उनको अमेजिंग प्राइजेस मिलेंगे। और इतना ही नहीं, आपकी रेटिंग जो है आपको अपॉर्चुनिटी देगी कि आप इंटरव्यू दे सके अलग अलग कंपनीज में। कंपनीज की बात करूँ, के पी एम जी है, पेटीएम है, कैशिफाई है, फर्स्ट क्राई है, अदर कंपनीज भी इसमें इन्वॉल्व है। आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं। लास्ट मंथ के जो विनर्स है आप उनको स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अलग अलग प्राइजेस उन्होंने यहाँ पर ऑलरेडी विन किए हैं। आप भी यहाँ पर कर सकते हैं। सो आपको क्या करना है, मैंने आपको लिंक ऐप का डाउनलोड करने का डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्दी से आप उसको डाउनलोड करना और आप वेटिंग लिस्ट में चले जाएंगे क्योंकि बहुत सारे यूजर्स ऑलरेडी साइन अप कर रहे हैं। या तो आप वेट कर सकते हैं या आप इस वेटिंग लिस्ट को क्लियर कर सकते हैं अपने दोस्तों को रेफर करके। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करके जरूर से डाउनलोड करके साइन अप कर लेना। फिलहाल हम बात कर रहे हैं लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में।
तो मैंने आपको इसका लिंक तो डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी प्रोवाइड किया हुआ है, आपने उस पर क्लिक करना है, नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। लास्ट में आपको देखने को मिल जाते हैं रिक्वायर्ड लिंक। पहले लिंक आपको मिल जाते हैं अप्लाई ऑनलाइन का। जैसे क्लिक करेंगे आप सीधा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए इन्होंने क्लियरली यहाँ पे डिस्क्राइब किया है क्या क्या जॉब्स यहाँ पे आई हुई है। आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंगली सर्च भी कर सकते हैं यहाँ पे फिल्टर लगाकर अगर आप चाहते हैं, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे क्लियरली मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन सी वैकेंसीज है। पहली है बिजनेस ऑपरेशंस की है, ठीक है, जो कि ट्रेंडिंग में चल रही है आज की डेट में। एज अ फ्रेशर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग जॉब प्रोफाइल आई हुई है। सेकंड बात करें तो फ्रीलांसर के लिए वैकेंसीज हैं। इसी के साथ फ्रीलांसर सेल्स एसोसिएट की है, ठीक है। इसमें फ्रीलांसर के दो तरीके से है, एक बैकएंड के लिए है, एक आपकी सेल्स के लिए है। जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। इसके लिए हर कोई आप में से अप्लाई कर सकता है। पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी आगे आपको बताने वाले हूँ। उसके बाद सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन की वैकेंसीज आउट हुई है। उसके बाद जियो स्मार्ट सेल्स ट्रेनिंग की है, इंजीनियरिंग वालों के लिए वैकेंसीज भी आई हुई है, रेगुलेटरी की है, कस्टमर सर्विसेज डिपार्टमेंट में वैकेंसीज आई हुई है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं फ्रीलांस कंप्लायंस एंड अकाउंटिंग की है। उसके बाद ह्यूमन रिसोर्सेज एंड ट्रेनिंग की वैकेंसीज आई हुई हैं। नेक्स्ट बात करें आईटी एंड सिस्टम्स की है और मार्केटिंग की वैकेंसीज आई हुई है। अब यहाँ पे अगर पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी की बात करें, पहले आप देख पा रहे हैं बिजनेस ऑपरेशंस के लिए, इसमें आप किसी भी प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, प्रोफाइल अलग अलग है, एलिजिबिलिटी अदर अगर बात करें वो अलग अलग है। कुछ वैकेंसीज फ्रेशर के लिए है, इस इस वाली कैटेगरी की अगर बात करें तो कुछ वैकेंसी एक्सपीरियंस के लिए है। इसके लिए एलिजिबिलिटी की बात करें एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में पास आउट किया है, आर्ट, साइंस, कॉमर्स, आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट की बात करें फ्रीलांसर।
की बात करें, चाहे आप फर्स्ट वाले की बात करें, चाहे आप इस वाले की, इसमें टेंथ ट्वेल्थ अप्लाई कर सकते हैं। अगर ग्रेजुएट चाहते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हाँ मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ और ट्वेल्थ ही है। उसके बाद यहाँ पे सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अलग स्किल्स रिक्वायर्ड है, जहाँ पे अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है प्लस आपको सेल्स की नॉलेज है या आपने आपके पास कोई वर्किंग एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जियो स्मार्ट सेल्स ट्रेनिंग की वैकेंसी है, इसमें एज अ फ्रेशर आप अप्लाई कर सकते हैं। सो इंजीनियरिंग के लिए अलग वैकेंसीज है, वो आप यहाँ पे चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद कस्टमर सर्विसेज डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसीज है, बहुत सारे कैंडिडेट आप में से इसके लिए भी एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज आप देख पा रहे हैं, जिनका एचआर में इंटरेस्ट है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, बट इसके लिए लिमिटेड वैकेंसीज है, तो ज़्यादा वैकेंसीज वही है जो नॉर्मली क्वालिफिकेशन होती है ग्रेजुएट टेंथ और ट्वेल्थ वालों की, इवन पोस्ट ग्रेजुएट वालों की भी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक कर लेना। मैं आपको बता देती हूँ आपको किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए। देखो अगर आप ग्रेजुएट है और फ्रेशर है तो आपको डेफिनेटली बिजनेस ऑपरेशंस की वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहिए। इसी के साथ साथ आप अप्लाई कर सकते हैं जियो स्मार्ट सेल्स ट्रेनिंग के लिए एज अ फ्रेशर, इसमें आपकी हायरिंग होने वाली है। उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ की अगर मैं बात करूँ, फ्रीलांसर की दो कैटेगरी के लिए वैकेंसीज है, आप किसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको एक अप्लाई करके बता देती हूँ। सपोज that आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है जो कि फ्रीलांसर की आई हुई है अलग अलग लोकेशन वाइज, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लेता है, तो उसके बाद आपके सामने ये वैकेंसीज आ जाएंगी अलग अलग लोकेशन वाइज जो कि आउट हुई है। अब यहाँ पे एक आइडिया आप देख पा रहे हैं जॉब की अलग अलग है क्योंकि अलग अलग लोकेशन वाइज है। मान लीजिए आपने फर्स्ट पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, जियो कस्टमर्स एसोसिएट की वैकेंसीज है, जिसमें आपका कस्टमर की कोई भी क्वेरी आती है उसको आपको रिजॉल्व करना होगा। ये बेसिक आपका वर्क इसमें रहेगा, कोई भी उनकी कंप्लेंट है उसको रिजॉल्व करना होगा। इसी के साथ जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने ही ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी में मेंशन उन्होंने किया हुआ है कि आपका वर्क किसमें रहेगा। तो आपको क्या करना है, न्यू कस्टमर जनरेट करने हैं, किसके लिए, जियो के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपको कॉल करने होंगे कस्टमर्स को और उनको एक्सप्लेन करना होगा, उनको बताना होगा जियो के रिचार्ज के बारे में, क्या क्या उसमें उनको किस पैक में क्या क्या बेनिफिट इसमें मिलने वाले हैं। तो सारी चीज़ें आप यहाँ से रीड कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन आप देख पा रहे हैं टेंथ ट्वेल्थ प्रेफर्ड। उसके बाद आप फ्रेशर है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ एक चीज़ यहाँ पे मांगी गई है, आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए रीडिंग एंड राइटिंग की। आपको अपनी लोकल लैंग्वेज आती है ना, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। और आप स्मार्टफोन यूज़र है, मतलब स्मार्टफोन को किस तरीके से आप ऑपरेट कर सकते हैं, कैसे आप एग्जैक्टली यूज़ कर सकते हैं, वो स्किल्स आप में है, आपके लिए ये एडवांटेज है। तो अब आप बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। आपको इस यहाँ पर क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन के लिए। यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड मेंशन करके लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर आप न्यू यूज़र है, आपको इस सेकंड वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है फॉर रजिस्ट्रेशन। क्लिक करेंगे, यहाँ पे ईमेल आईडी मेंशन करना है, पासवर्ड मेंशन करना है। अब जो पासवर्ड आपने यहाँ पे रख रहे हो उसको कंफर्म पासवर्ड करना है, ठीक है। उसके बाद first name, last name, Date of birth, country यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है जो कि इंडिया है, वही रहने देनी है आपको। अब आपको कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन करना है, कैप्चा कोड डालकर कंफर्म कर देना है। बस अब आपको बैक ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो यूज़र नेम पासवर्ड की ऑप्शन आ रही थी। अब यहाँ पे यूज़र नेम आपको मैं अपनी ईमेल आईडी मेंशन करनी है, जो पासवर्ड रखा है वो मेंशन करके लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल करके अप्लाई करना है। सबसे पहले अपना लेटेस्ट रिज्यूमे आप अपडेट जरूर कर लेना। अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने वाले हैं, पहले मैं आपको सजेस्ट करूँगी अपडेट आपको ज़रूर से करना है, क्योंकि ये जो वैकेंसीज आउट की है इसमें आपकी जो शॉर्ट लिस्टिंग है आपके रिज्यूमे के बेसिस पे ही होने वाली है। अब जैसे आप लॉगिन हो जाके रिज्यूमे अपलोड करना है, अपना नेम मेंशन करना है, contact number, alternate contact number, qualification, कब पास आउट किया है, कहाँ से पास आउट किया है, कौन सी लोकेशन से बिलोंग करते हैं, जो जो चीज़ें आपसे मांगी जा रही है वो एज इट इज़ फिल करनी है, रिज्यूमे अपलोड करके सबमिट कर देना है। इसी तरीके से अप्लाई करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब अप्लाई तो आपने कर दिया, अब सिलेक्शन कैसे होने वाली है? तो अगर आपकी प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होती है, आपको कॉल आने वाली है जियो के एचआर की तरफ से रिगार्डिंग इंटरव्यू, उसके बेसिस पे आपकी इसमें सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग होने वाली है। सो अगर एलिजिबल है अप्लाई जरूर करना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। आप नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.